हाँ स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर Engineering Mathematics B.Sc स्टूडेंट। अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है, मेरा यूट्यूब चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। मैंने DYNAMICS स्टार्ट किया है जहां पर मैंने Tangential & Normal Acceleration का जो फार्मूला है, मतलब एक्सेलरेशन एंड वेलोसिटी का जो फार्मूला है वो डिराइव करके बताया था। तो आप IT पे जाके मेरे प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें आज मैं आपके सामने इन पे बेस्ट क्वेश्चंस कराने वाला हूं कि normal and tangential acceleration and velocity पे जो बेस्ट क्वेश्चंस होते हैं, लाइक इंट्रिंसिक कोऑर्डिनेट सिस्टम पे बेस्ट क्वेश्चंस होते हैं, उनको हम कैसे एग्जाम में यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। तो सुन देखिए, सबसे पहले हम फार्मूले समझ लेते हैं। तो यार फार्मूले हमारे पास क्या होता है, अगर हम बात करें टेंजेंशियल वेलोसिटी के बारे में तो फार्मूला होता है हमारे पास D S by D T, और जो हमारे पास नॉर्मल वेलोसिटी होती है उसकी वैल्यू हमारे पास यहाँ पे क्या होती है, जीरो होती है। और इसकी जो रिजल्टेंट वेलोसिटी होती है वो हमारे पास क्या होती है, अंडर रूट ऑफ, हम जानते हैं वी टी का स्क्वायर प्लस वी एन का square, that is tangential and normal जो वेलोसिटी उसका स्क्वायर करके हम करते हैं, तो चूंकि ये तो जीरो होता है तो अल्टीमेटली इसकी जो रिजल्टेंट वेलोसिटी होती है वो वी टी के बराबर ही होती है, मतलब D S by D T के बराबर ही होती है। अब बात करेंगे हम यहाँ पे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन के बारे में, राइट। तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन को अगर मैं ए टी से डिनोट करता हूँ तो यार हमारे पास इसकी वैल्यू होती है d v by D T, या फिर हम इसको लिख सकते हैं d two S by D T square, या फिर हम इसको लिख सकते हैं v d v by D S. इसको तीन तरीके से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। एक्चुअली है चीज़ एक ही है, पर तीन अलग अलग तरीके से इसको हम लिख सकते हैं। इसमें जो नॉर्मल हमारे पास एक्सेलरेशन होता है उसका फार्मूला होता है वी स्क्वायर अपॉन रो, या फिर हम इसको ऐसा लिख सकते हैं वी स्क्वायर अपॉन रो की वैल्यू होती है D S upon D psi. ये हमारे पास फार्मूला होता है। अगर इसके रिजल्टेंट एक्सेलरेशन की बात करें तो यार ये आता है हमारे पास A T square plus A N square. इन दोनों की वैल्यू उठा के यहाँ रख दीजिए तो हमारे पास यहाँ पे रिजल्टेंट एक्सेलरेशन आएगा। ये फार्मूला अगर आपको याद है तो स्टूडेंट कोई भी क्वेश्चन आप बहुत इजीली यहाँ पे कर सकते हैं। स्टूडेंट क्वेश्चन देखिए कैसे करेंगे। जैसे हमारे पास एक क्वेश्चन रखा है, point moves along the arc of cycloid s is equal to 4a sin psi in such a manner that the tangent at its rotate with a constant angular velocity। इसमें यहाँ पे शाई हमारे पास एंगल होता है, तो इसकी जो एंगुलर वेलोसिटी होती है वो हमारे पास क्या होती है, d psi by dt। और यार ये हमारे पास यहाँ पे क्या दे रखी है, कांस्टेंट दे रखी है। Show that the acceleration of moving point is constant in the magnitude. इसमें यहाँ पे एक्सेलरेशन की बात करी जा रही है, पर ना तो हमारे पास यहाँ पे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन बोला जा रहा है, नहीं हमारे पास नॉर्मल एक्सेलरेशन बोला जा रहा है। इसका मतलब यहाँ पे रिजल्टेंट एक्सेलरेशन की बात की जा रही है, राइट। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे इसका टेंजेंशियल एक्सेलरेशन निकालेंगे, फिर नॉर्मल एक्सेलरेशन निकालेंगे। इसमें हमारे पास जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होता है उसका फार्मूला होता है d two S by d t square, और यहाँ पे हमारे पास फोर ए साइन शाई दे रखा है, तो इसको हम डिफरेंशिएट करेंगे। तो सुनिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमारे पास दे रखा है एस, ये अगर मैं इस एस को डिफरेंशिएट करता हूँ तो d S by d t आप देख ही रहे हो, सुनिए आएगा हमारे पास फोर ए साइन का हो जाएगा कॉस शाई और शाई का हो जाएगा d psi by d t. हम जानते हैं सुन d psi by d t को हमने यहाँ पे सी माना, इसको के मान लीजिए। इसमें ये के उठा के यहाँ रखेंगे तो यार ये हमारे पास हो जाएगा d S by d t is equal to four a k cos psi हो जाएगा। इसमें हमें यहाँ चाहिए d two s by d t square. जब इसका दूसरी बार डिफरेंशिएशन करेंगे तो यार ये आएगा हमारे पास फोर ए के, इसमें कॉस का हो जाएगा माइनस का साइन शाई और again d psi by d t. इसमें d psi by d t की वैल्यू वापस आप के रखोगे तो इसमें ये वैल्यू उठा के मैं यहाँ रख देता हूँ तो यहाँ के आएगा, तो इसमें ये आ जाएगा माइनस का four a k square sine psi, है ना। तो इसमें यार ये हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी। अब हम निकालेंगे इसमें नॉर्मल एक्सेलरेशन। तो यार ये हमारे पास फार्मूला होता है वी स्क्वायर अपॉन रो, और हम जानते हैं कि इसमें D S by D T जो होती है वो हमारे पास इसकी वैल्यू क्या होती है, वी होती है, राइट। तो यार ये वी हमारे पास कितना आ रहा है अगर आप देखेंगे तो ये आएगा हमारे पास फोर ए के कॉस शाई, और चूंकि ये स्क्वायर है तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं यहाँ पे अपॉन रो, और रो की वैल्यू हमारे पास क्या होती है, सुन D S upon D psi होती है। इसमें यहाँ पे हम जानते हैं कि एस हमारे पास दे रखा है फोर ए साइन शाई, तो यहाँ पे D S by D psi की वैल्यू हमारे पास कितनी होगी, इसमें इसको शाई के रस्म करेंगे तो ये आएगा हमारे पास फोर ए कॉस शाई हो जाएगा। सुन ये वैल्यू उठा के आप यहाँ रख दीजिए, इसको सॉल्व करेंगे तो इसमें आएगा sixteen a square k square cos square psi upon यहाँ पे आएगा फोर ए कॉस शाई हो जाएगा। इसमें कॉस शाई से cos psi cancel and a से ए कैंसिल, फोर से कैंसिल करेंगे तो सुनिए आ जाएगा हमारे पास four a k square cos psi हो जाएगा। इसमें ये हमारे पास ए एन की वैल्यू आ जाएगी। तो इसमें ए टी और ए एन आ गया। अब हम जानते हैं इसका रिजल्टेंट निकला है, तो मैं इसमें ये हटा रहा हूँ ताकि क्या है कि आपको चीज़ें समझ में आए, राइट। अब इसमें हम इसका रिजल्टेंट लिखेंगे तो हम जानते हैं कि रिजल्टेंट एक्सेलरेशन हमारे पास क्या होता है, under root of A T का स्क्वायर प्लस ए एन का स्क्वायर, है ना। तो a is equal to under root of इसमें ए टी हमारे पास ये रह गया ए टी, इसका स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा सिक्सटीन ए स्क्वायर एंड ये आएगा हमारे पास k power four sine square psi, इस टाइप से इसका रखेंगे ए एन का। तो इसमें इसका करेंगे तो ये भी हमारे पास sixteen a square k power four cos square psi हो जाएगा, राइट। इसमें आप देख रहे हो sixteen a square k power four common आ रहा है, तो यार ए इज इक्वल टू ये आएगा हमारे पास सिक्सटीन का फोर हो जाएगा ए एंड के। एक्चुअली यहाँ पे ये ए आर टी मतलब रिजल्टेंट है तो मैं ए आर लिख देता हूँ, ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि नहीं तो ये ए से आप कंफ्यूज हो जाओगे ना, तो मैं ए लिख रहा हूँ, राइट। तो फोर ए के इसमें अंदर हो जाएगा हमारे पास यहाँ पे sine square psi plus cos square psi. तो इसमें हमारे पास इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी वन, पर आप देख रहे हो के फोर बाहर आ रहा है तो इसमें ये के स्क्वायर हो जाएगा। तो यार हमारे पास इसका जो रिजल्टेंट एक्सेलरेशन आ जाएगा वो हो जाएगा फोर ए के स्क्वायर, इसमें तो वन हो जाएगा, और हम जानते हैं ए और के और सब कांस्टेंट है, तो इसमें हमारे पास रिजल्टेंट एक्सेलरेशन यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारे पास कांस्टेंट आ जाएगा, और यही हमें यहाँ पे क्या करना था, प्रूव करना था। इसमें इसका प्रूफ आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो मैंने बताया वो कभी है, नया कुछ नहीं है यहाँ पे, राइट। तो ये आप देख सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। If the tangential and normal acceleration of the particle describing a plane curve be constant throughout, then prove that this two results. तो इसमें हमें यहाँ पे क्या दे रखा है कि इसका टेंजेंशियल एंड नॉर्मल एक्सेलरेशन दोनों क्या है हमारे पास कांस्टेंट है। तो इसमें हम जानते हैं कि टेंजेंशियल जो एक्सेलरेशन होता है उसको हम ए टी से डिनोट करते हैं, और यार ये हमारे पास होता है d two s by d t square, ये हम इसको v d v by d s भी बोलते हैं। और इसमें ये हमारे पास कांस्टेंट दे रखा है, मान लीजिए हमारे पास क्या है लैम्बडा है, राइट। इसमें हम जानते हैं नॉर्मल एक्सेलरेशन जिसकी वैल्यू हमारे पास होती है वी स्क्वायर अपॉन रो, इसमें ये भी हमारे पास क्या दे रखा है, कांस्टेंट दे रखा है, राइट। अब ये दोनों हमारे पास यहाँ पे क्या दे रखा है, कांस्टेंट दे रखा है। इसमें सबसे पहले हम इसको पकड़ते हैं, क्योंकि हमारे पास ये दे रखा है, हमारे पास जो तरीका होता है, एक और फार्मूला होता है इसका, और उस फार्मूले को हम ऐसा भी लिख सकते हैं d v by D T, इसको लैम्बडा मान लीजिए, राइट। तो यार हम इसको पकड़ के चलते हैं, राइट। सो यार d v by D T is equal to हमारे पास लैम्बडा दे रखा है, है ना। तो हम जानते हैं कि d v is equal to lambda d t हो जाएगा। देन इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ये आएगा लैम्बडा टी प्लस सी हो जाएगा, राइट। सो सुनिए यार ये जो v है, इस v की वैल्यू उठा के हम यहाँ रखेंगे, राइट। तो ये वैल्यू उठा के आप रखोगे तो सुनिए आएगा हमारे पास लैम्बडा टी प्लस सी का whole square upon rho is equal to mu हो जाएगा। हमें म्यू हमें यहाँ पे रो की वैल्यू प्रूव करनी है, तो रो इज इक्वल टू हमारे पास क्या हुआ सुन, लैम्बडा टी प्लस सी का होल स्क्वायर अपॉन नीचे म्यू हो जाएगा। इसमें इस म्यू को अलग अलग करके नीचे ले जाते हैं तो ये जब अंदर जाएगा तो रूट हो जाएगा into T plus C upon root mu हो जाएगा का होल स्क्वायर। सुनिए कांस्टेंट है तो हम यहाँ पे ए और बी मान सकते हैं। तो रो इज इक्वल टू मैं इसको ए माना तो यार ये हमारे पास ए टी हो जाएगा, इसको बी माना तो ये, तो सुनिए हमारे पास फर्स्ट पार्ट बहुत इजीली प्रूव हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट बात कर रहे क्या बोला, the angle psi through which the direction of motion turns in the time t given by this, आपको ये प्रूव करना है। नेक्स्ट देखिए सुन कैसे हम इसको प्रूव करेंगे। सो सो नेक्स्ट पार्ट प्रूव करते हैं, इसको मैं इरेज करता हूँ एंड हम वापस सेकंड पार्ट पे करते हैं। तो सेकंड पार्ट हमारे पास क्या बोल रहा है सुन, सेकंड पार्ट हमें ये बोल रहा है कि आ, हमें ये प्रूव करना है कि y is equal to a log one plus b t. इसमें यहाँ पे आ, इस बार हम v d v by d s is equal to lambda लेते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली हमारे पास टेंजेंशियल एक्सेलरेशन के तीन वेल तीन फार्मूले होते हैं, तो हम इसको लेंगे v d v by d s is equal to, मैंने यहाँ पे क्या ले लिया लेमड़ा, और इसमें हमारे पास v square upon rho is equal to mu दे रखा है, तो यार we square को मैं एज इट इज ले लेता हूँ। इसमें रो का वैल्यू होता है d s upon d psi, तो इसमें मैंने डी शाई ऊपर ले लिया is equal to mu, right. अब इन दोनों को डिवाइड कर लीजिए आप, जब इन दोनों को डिवाइड करेंगे है ना, ये हमारे पास वन है, ये हमारे पास टू है, राइट। इसमें मैं बताना चाह रहा हूँ कि रो की वैल्यू हमारे पास d s by d psi होता है, मैंने डी शाई को ऊपर, इन दोनों को डिवाइड कर लेते हैं। सुन जब डिवाइड करेंगे तो ये आएगा v d v by d s upon ये आएगा v square d psi upon d s is equal to यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास लैम्बडा बाय म्यू। आप देख रहे हो सुन ये डी एस से ये डी एस हमारे पास क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। आप देख रहे हो वी से वी भी हमारे पास कैंसिल हो जाएगा। तो सुन ये आएगा d v upon v d psi is equal to lambda by mu हो जाएगा। इसमें उसको उधर लेके जाइए तो d v upon v is equal to lambda by mu d psi हो जाएगा। इसमें इसका इंटीग्रेशन करेंगे हम तो इसका जो इंटीग्रेशन आएगा वो आएगा log v is equal to lambda by mu psi, right. And यहाँ पे मैं इसका प्लस सी वन ले लेता हूँ, है ना, या सी वन ले लेता हूँ, ठीक है ना। अब इसमें इस लैम्बडा बाय म्यू को उधर पहुंचा दो और कांस्टेंट को हम वापस एक नया कांस्टेंट मान लेते हैं। जब तो ले लोगे आप तो सुनिए या म्यू म्यू बाय लैम्बडा से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा हमारे पास म्यू बाय लैम्बडा लॉग सुन v, v की वैल्यू हम यहाँ पे रख देंगे, जो हमने पहला वाला प्रूव किया था उसमें v की वैल्यू हमारे पास लैम्बडा टी प्लस सी आई थी, इसको मैं रख देता हूँ इसमें, तो ये आएगा हमारे पास lambda t plus c Is equal to यहाँ पे ये हमारे पास शाई हो जाएगा और इस कांस्टेंट को मैं नया मान लेता हूँ और ये ले लेता हूँ के, राइट। इस कांस्टेंट को मैंने के ले लिया। अब हम जानते हैं कि एट इनिशियल है ना, at c is equal to zero, तब हम जानते हैं कि शाई की वैल्यू भी क्या होगी हमारे पास, जीरो होगी, राइट। तो जब टी को जीरो रखोगे और शाई को जीरो रखोगे तो इसमें ये आएगा हमारे पास म्यू बाई लैम्बडा लॉग, ये जीरो हो जाएगा तो सी हो जाएगा और ये शाई जीरो होगा तो हमारे पास के की वैल्यू ये आ जाएगी। इसमें ये के की वैल्यू उठा के हम यहाँ रखेंगे तो जैसे के की वैल्यू उठा के आप यहाँ रखोगे तो इसमें ये आ जाएगा हमारे पास mu by lambda log lambda t plus c, है ना, is equal to psi plus इसमें ये आएगा mu by lambda log c हो जाएगा। इस लॉग सी को उधर लेके जाइए आप, तो इसमें मैं थोड़ा सा अलग कलर में बता रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें समझ में आए। तो इसमें यहाँ पे हमारे पास शाई की वैल्यू आ जाएगी, इसमें शाई को शाई हमारे पास क्या आ जाएगा, तो शाई इज इक्वल टू हमारे पास क्या आएगा, इसमें उधर लेके जाएंगे इसको, तो ये आएगा हमारे पास mu by lambda log lambda t plus c minus ये आ जाएगा हमारे पास mu by lambda log c हो जाएगा। इसमें म्यू बाय लैम्बडा को कॉमन निकाल दीजिए तो psi is equal to mu by lambda और log a minus log b ये हो जाएगा लॉग ए बाई बी। तो यार जब सी से डिवाइड करोगे तो lambda c into t plus one हो जाएगा, राइट। इसमें यहाँ पे इसको ए और इसको बी और ये मान लीजिए, तो शाई इज इक्वल टू हमारे पास इसको मैं ए मान रहा हूँ तो ये आएगा ए लॉग, ये मैं इसको बी मान रहा हूँ तो बी टी प्लस वन हो जाएगा। तो इसमें यहाँ पे शाई है, ये वाई नहीं है, राइट। तो इसमें हमारे पास ये इसका प्रूव आएगा, क्लियर है। तो इस तरह से हम बहुत इजीली यहाँ पे इसको प्रूव कर सकते हैं। इसमें यहाँ पे इसका प्रूफ आप देख सकते हैं जो कि मैंने बताया यहाँ पे, अगर आपको सिस्टमेटिक समझना है तो यहाँ पे इस तरह से भी इसको समझ सकता है। सो नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन। इसमें अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a point describe a curve with uniform speed v, if the acceleration at any point be v square c upon s square plus c square, then prove that the curve is catenary. आपको यहाँ पे प्रूव करना है कि जो कर्व है वो हमारे पास यहाँ पे क्या है, कैटेनरी। सुनिए यहाँ पे हमारे पास एक चीज दे रखी है कि जो हमारे पास a point describe a curve with uniform speed v, सुन v हमारे पास वेलोसिटी दे रखी है, मतलब स्पीड दे रखी है। तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जो भी हमारे पास रिजल्टेंट वेलोसिटी होती है, मैंने आपको बोला था वो हमारे पास टेंजेंशियल वेलोसिटी के बराबर ही होती है, और हम जानते हैं वो हमारे पास क्या है, ds by D T, और वो हमें यूनिफॉर्म दे रखी है, मतलब कांस्टेंट दे रखी है। तो यार इसको मैं सी मान लेता हूँ, क्लियर है। जब इसका एक बार और डिफरेंशिएशन करेंगे तो d two s by d t square हमारे पास क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब आपसे बोला जा रहा है कि इसका जो एक्सेलरेशन उसकी वैल्यू है, इसमें एक्सेलरेशन दे रखा है तो ना तो हमें टेंजेंशियल दे रखा है ना हमें नॉर्मल दे रखा है, इसका मतलब ये रिजल्टेंट एक्सेलरेशन है। सो इसमें हमारे पास जो रिजल्टेंट एक्सेलरेशन होगा वो हमारे पास क्या होगा, under root of tangential acceleration का स्क्वायर प्लस नॉर्मल एक्सेलरेशन का स्क्वायर, राइट। और वो हमें दे रखा है v square c upon s square plus c square. इसमें हमारे पास टेंजेंशियल एक्सेलरेशन की वैल्यू अभी हमने निकाली थी कि हमारे पास जो टेंजेंशियल वेलोसिटी वो हमारे पास जीरो है, तो इसमें इसका जो एक्सेलरेशन होगा वो तो हमारे पास वैसे भी बाय डिफॉल्ट जीरो हो जाएगा, क्योंकि v हमारे पास c है और हम जानते हैं कि जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होता है उसकी वैल्यू होती है d two s by d t square, या हम इसको बोलते हैं d v by d t. तो भाई साहब वो तो वैसे भी जीरो हो गया, तो ये तो जीरो हो जाएगा और ये बचेगा। तो इसमें इसको लिखेंगे तो ये जीरो हो जाएगा और हम जानते हैं इसकी वैल्यू होती है v square upon rho का whole square is equal to V square C upon S square plus C square होगा। ये सुनिए अंडर रूट और स्क्वायर है तो हट जाएगा, तो ये आएगा V square upon rho is equal to V square C upon S square plus C square. सुन जानते हैं वी स्क्वायर से वी स्क्वायर कैंसिल, जहां पे रो है वहां पे रखेंगे D S by D psi, तो सुन डी शाई कहां चला जाएगा ऊपर, एंड ये आएगा C upon S square plus C square होगा। इस सुन D psi is equal to, मैं इसको उधर लेके जाऊंगा तो C upon S square plus C square into D S. इसमें जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे, यहाँ पे आप सी मान लीजिए, राइट, सी वन मान लीजिए, के मान लीजिए, सबसे बेस्ट, राइट। तो सुनिए आएगा हमारे पास शाई, ये आएगा tan inverse S upon C plus K आ जाएगा, राइट। ये हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी। पर हम जानते हैं कि जब इनिशियल होगा at S is equal to zero, तब हमारे पास शाई की वैल्यू भी क्या होगी, जीरो होगी। तो सुन ये भी जीरो और ये भी जीरो रखेंगे तो इट इंप्लाइज के हमारे पास क्या आ जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो सुनो हमारे पास शाई इज इक्वल टू क्या आएगा, tan inverse S by C, और इसमें ये हमारे पास क्या होता है, कैटेनरी होता है, राइट। या इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं S is equal to C tan psi, ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ कैटेनरी होती है। जब आप इसको टेन लेके जाएंगे, सी से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं। सुन इसका प्रूफ आप समझ सकते हैं जो कि मैंने यहाँ पे कर रखा है। सुन इसका प्रूफ आप इस तरह से यहाँ पे समझ सकते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। सुन अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। सो सुन नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्या बोल रहा है, a particle move in a curve so that its tangential and normal acceleration are equal. इसमें हमें दे रखा है टेंजेंशियल एंड नॉर्मल एक्सेलरेशन दोनों क्या है, बराबर है, मतलब एटी हमारे पास ए एन के बराबर दे रखा है। एंड आपसे बोला जा रहा है कि angular velocity of the tangent is constant, मतलब हमें दे रखा है कि d psi by d t हमारे पास क्या है यहाँ पे कांस्टेंट है। मान लीजिए ये हमारे पास क्या है, ओमेगा है, तो हमें कर्व निकालना है। इसमें मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि टेंजेंशियल वेलोसिटी हमारे पास, इसमें टेंजेंट, तो मैं बताना चाहता हूं कि टेंजेंशियल एक्सेलरेशन की वैल्यू हमारे पास क्या होती है, इसमें होती है d two S by d t square, और ये हमारे पास होती है वी स्क्वायर अपॉन रो। पर मैं बताना चाह रहा हूं कि जब हमारे पास d two S by d t square, इसको हम ये भी लिखते हैं v d v by d S, तो हम ये लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, राइट, क्योंकि वी से we cancel हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, सुन v d v by d S is equal to V square upon rho ले लेंगे। सुनो ये वी से we cancel हो रहा है, राइट, और हम जानते हैं कि हमारे पास d v upon d S, और सुन ये आएगा वी, हम ये रखेंगे तो d d S by d psi, so सुन ये आएगा हमारे पास d S by d psi, तो सुन डी शाई को मैं ऊपर ले लेता हूँ, आप देख रहे हो सुन डी एस से डी एस भी कैंसिल हो जाएगा, इसको मैं इधर लूंगा तो सुनिए आएगा d v upon v is equal to d psi हो जाएगा। जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो सुन हम जानते हैं यहाँ पे मैंने कांस्टेंट ले लिया, लॉग सी ले लीजिए, है ना, तो यार ये हमारे पास हो जाएगा log v is equal to psi plus log c हो जाएगा। सुन इसको उधर लेके आइए तो ये होगा log v by c is equal to psi, जब लॉग हटेगा तो ये ई हो जाएगा और सी उधर चला जाएगा तो ई की पावर शाई। सुन ये हमारे पास v की वैल्यू आ जाएगी। पर हम जानते हैं हमें तो कर्व निकालना है, तो यहाँ पे v को भी हटाना पड़ेगा। इसमें हमारे पास v ये दे रखा है, तो v का मतलब हमारे पास क्या होता है, सुन d s by d t, और ये हमें दे रखा है सी ई की पावर शाई। पर हम जानते हैं कि d psi by d t हमारे पास ओमेगा है और d s by d t हमारे पास ये दे रखा है, इन दोनों को आप क्या कर दीजिए, डिवाइड कर दीजिए, right. This is the equation number one और ये हम इक्वेशन नंबर टू ले लेते हैं। जब इसको डिवाइड करेंगे तो यार हम जानते हैं d s by d t upon ये आ जाएगा हमारे पास d psi by d t Is equal to ये आएगा सी ई की पावर शाई अपॉन ये क्या आएगा हमारे पास ओमेगा आएगा। क्लियर है? जब इसको डिवाइड करेंगे तो सुन डी टी से डी टी हमारे पास कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारे पास D S upon D psi is equal to C by omega E की पावर शाई हो जाएगा, राइट। इसको अलग अलग ले लीजिए, तो इसमें मैं यहाँ लिख रहा हूँ तो D S is equal to C by omega E की पावर शाई डी शाई हो जाएगा। इसमें इसका जब इंटीग्रेशन करेंगे तो मैं इसको के ले लेता हूँ कांस्टेंट, ये आएगा एस, ये आएगा सी बाय ओमेगा ई की पावर शाई प्लस के हो जाएगा। सो सुन यहाँ पे हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, एस इज इक्वल इसको मैंने ए ले लिया और इसको मैंने यहाँ पे बी ले लिया, तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, कर्व हो जाएगा। और इस तरह से हम इसको बहुत ईजिली यहाँ पे कर सकते हैं। सुनो आप इस क्वेश्चन को देखना चाहें तो इसका प्रूफ आपको यहाँ पे आराम से दिख जाएगा। क्लियर है? सो सुन यार ये क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में दे रखा है और इसका आंसर आपको मुझे कमेंट करके बताना है कि क्या इसका आंसर होगा और आपको इसको सॉल्व करने में कितने सेकंड्स लगे। इसमें मैं बताना चाहता हूँ कि DYNAMICS में मैंने काफ़ी सारे वीडियोस अपलोड कर दिए हैं जहाँ पर मैंने Cartesian coordinate system, polar coordinate system and intrinsic coordinate system, इन सभी भी वीडियोस आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। इसमें अगर आप CSIR NET, IIT JAM and GATE exam की तैयारी कर रहे हैं और आपको इन एग्जाम के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए, क्या कट ऑफ रहेगी, कौन सी बुक पढ़नी चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, तो यहाँ पे जाके आप मेरे वीडियोस देख सकते हैं। इसमें यहाँ जाके मेरे नए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिए सो that कि आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। Thank you.